डिल्वी में बढ़ते पुल्दिफ शुरुवास्त विक्सवत में सद मौझूध है, प्रदूषन की बात करूं तो दिवाली के बाद असर देखा, लगबख PM ह के सीफ्टी 400-500 के बीच में नजरा रही है, दिल्ली वाले और देश वासी क्या उम्मीद करें कि प्रदूषन और अगर हम इसे इंप्रूमेंट की बात करते हैं तो ये तीन तारीक से हमारे पास कुछ इंप्रूमेंट आएगा जब कि हवाओं के दिशा हमारे पास थोड़ी सी तेज होगी जो तेज होने की फूंखे बजाए एक वेस्टन डिस्टर्वेंस हमारे पास नॉर्थवेस्ट इंडिया को एफेक्ट कर रहा है उसके चलते ये विंडी स्पीड में थोड़ी सी ब्रद्धी होगी और जो लगबग 20 किलोमेटर पर आवर तक हो सकती है तो तीन चार पांच में काफी तेज विंडी स्पीड चर गएगी हमारे पास और जो पॉलिटेंड हमारे पास दिली इंसिया ने बने हुए है वो हमारे पर डिस्पर्स होते रहेंगे तो तीन तारीक आदा उम्मीद कर सकते हैं कि एर कॉलेटी में इंप्रूमेंट आएगा हवाओ के दिशा बतलेगी तो परिवर्तन नजर आएगा लेकिन अभी यहां पर सवाली है कि जिस तरी किसे हम देख है वो यह दिखाने की कुशिश कर रही है कि आने वाले तीन से चार दिनों में कुछ बतलाब होगा देखेंगे हवाओं के दिसा में कोई खास परिवर्तन नहीं होगा जो उतर पश्च्मी हमाई चल रही है वही चलेंगे उनकी विंड स्पीड जो गती है उसमें ब्रदी हो हो गया है और उसका प्रभाव अगर प्लेंस की बात करते हैं पंजाब रियाना और राजस्थान की बात करते हैं तो वो हमारे पास दो तारीक में और तीन तारीक में मुखितर रहेगा तो दो और तीन तारीक में हम लोग जम्मु कस्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब और हरियाना साथ जो नौत राजस्तान के लागे हैं वहां पर बारिस की उमीद कर रहे हैं तो इसके चलते तो एर कॉलिटी में थोड़ा सा कर दिया देखिए दीपावली का जो टाइम होता है उस टाइम पर हमारे पास जो जलते हैं उससे पॉलिशन होता है और लोकली जो हमारे पर डेली बनता है जो वैकल से इमीशन होता है या फिर इंडस्ट्री के जाज़ता है तो तीन जगह से मारे पास पॉलिटेंट डिपॉजिट होते हैं और साथ-साथ जो वैदर होता है इसमें आपका विंड जो होती है वह हल्की हो जाती है इसकी वज़़ा से पॉलिटेंड डिस्पर्स नहीं हो पाते है इसकी वज़़े से दीपावली के टाइम में या आप ये कह सकते हैं कि अक्टूबर के लास्ट टीक में और नॉम्बर के पंदा नॉम्बर तक ये सेजिशन बनी रहती है इसकी वज़़े सब्सक्राइब को समझने की कोशिश करें तो उनका भी साब तोर पर कहना है कि नवेंबर के महीने में प्रदूशन की मात्रा को कम किया जा सके क्या मैं पूस्ट केसर के साथ मैं भावना आनाइं टीवी तेली